सर क्या मजाक है हमारे यहाँ। ये ओवैसी साहब के जो छोटे भाई हैं, इन्होंने हिंदू देवी देवताओं के लिए बहुत कुछ कह रखा है, वो सब यूट्यूब पर आज भी अवेलेबल है, यूट्यूब पर अवेलेबल है, फ़ोन पर चलता है सबके।
हम्म हम्म।
उस मामले में व्यक्ति को आपको पता सज़ा क्यों नहीं हुई है? क्योंकि कोर्ट को उसका ओरिजिनल सोर्स नहीं मिला वीडियो का।
नहीं मिला।
तो यूट्यूब पे बोल रहा है वो आदमी, वीडियो में बोल रहा है, सबके सामने बोल रहा है, आप ढूंढ रहे हो नहीं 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 नहीं
हम्म। उसका वॉइस टेस्ट करा लो, खत्म हो गई बात।
ये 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 पहले जिस कैमरे पे रिकॉर्ड हुआ होगा ना सबसे पहले वो
हाँ उस वो चाहिए।
मैं कहता रहा हूं, हमारे जज हमारे जज अपने घर की सुरक्षा में पुलिस वालों को एकदम लेटेस्ट बंदूक दिलवाते हैं, घर में जो तैनात है,
चाहिए हमें, तब तक कोई सजा नहीं है। चलिए अब मैं इसको जजों के ऊपर कार्यक्रम नहीं बनाना चाहता।
ठीक है, और उसके बाद लेटेस्ट आईफोन रखेंगे जिससे हमारा डाटा सुरक्षित, हमारा डाटा कोई हैक न कर ले।
<laughs> छोड़े छोड़े। अब ये जो आज जजमेंट, सर आज एक अच्छा जजमेंट भी तो आया है, ये जो आपने घुसपैठियों वाली बात की है, असम में एक जजमेंट आया कि
असम का।
हाँ
आपको इकहत्तर से छिहत्तर के बीच में जितने लोग हैं
आईएमडीटी एक्ट को एक तरह से जो है
हाँ, वो रह सकते हैं।
वो रह सकते हैं, छिहत्तर के बाद वाले सेवन नहीं डिपोर्ट रह सकते हैं
71 के बाद वाले, 66 से 71 वाले रह सकते हैं। हाँ, 71 वाले को आप डिपोर्ट कर सकते हैं जब वो बांग्लादेश जो उसके बाद आया।
जी, जो भी उसके बाद आया है सेवेंटी वन के बाद।
ये बहुत अच्छा है। मेरी एक पीआईएल चल रही है 2017 से।
इससे कितने लाख लोग ऐसे ऐसे मिलेंगे जो इलीगली आए हैं?
2017 में जब मैंने पीआईएल फाइल किया था सौरभ जी, तब मैंने आंकड़ों के हिसाब से कहा था कि 5 करोड़ आ चुके हैं। अब इनकी संख्या 5.5 करोड़ हो सकती है, 5 करोड़ 40 लाख, 5 करोड़ 60 लाख, कुछ भी हो सकती है।
जजमेंट तो केवल असम के लिए है,
नहीं, लेकिन उसने एक विंडो खोल दिया है। अब उसने सरकार के लिए विंडो खोल दिया है।
कि बाकी जगह के लिए वहां तो आईएमडीटी एक्ट बना ना, एक
बाकी जगहों के लिए एक प्रेसिडेंट एक प्रेसिडेंट बन जाएगा और।
हाँ,
समझौता हुआ, असम समझौता हुआ, बाकी जगह के लिए करना सरकार का काम।
बांग्लादेश से जितने लोग इलीगली आए हैं उनको उनको आप पहचानें और डिपोर्ट करें, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है।
डिपोर्ट किया जाए। हमारी पीआईएल यही है कि आप इनको detect, detain, deport within year, सारे राज्यों को नोटिस हो रखा है।
तो एक, एक कोशिश तो की थी एनआरसी की, तुम सब जानते हैं उसका क्या हुआ।
नहीं, एनआरसी तो हुई, हुई नहीं ना, कानून तो
नहीं,
मतलब मैं वो कह रहा हूं कोशिश हुई थी, अभी तो बा, बात ही चली थी, अभी सीएए के बाद एनआरसी की बात ही हुई थी केवल।
आया नहीं ना, सीए में ही जो है इतना। हाँ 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 हम्म
आपने रिएक्शन देख लिया था?
एक समाधान मैं आपको बताता हूं। और किसान कैसे करता है? पहले बुआई नहीं करता, मैं किसान का बेटा हूं। पहले जुताई करता है, गुड़ाई करता है, निराई करता है, खरपतवार की सफाई करता है, जब पूरा खेत तैयार होता है फिर बीज बोता है। अगर आपको भारत में यूसीसी लागू करना, यूनिफॉर्म एजुकेशन लागू करना, जनसंख्या नियंत्रण कानून बनाना है, एनआरसी लागू करना, घुसपैठ नियंत्रण, जो भी करना है, तो सबसे पहले भारत में जस्टिस विद इन ईयर लागू करिए। साल साल के अंदर सबको सजा दिलवाइए। ये जितने बाहर ये जो जातिवादी कीड़े हैं, भाषावादी कीड़े हैं, क्षेत्रवादी कीड़े हैं, कीड़े कह लीजिए या सफेद पोस्ट कह लीजिए, जो भी कहना कह लीजिए, जब तक इनकी आप सफाई नहीं करेंगे, जब तक इनको जेल में नहीं डालेंगे, कोई खटाखट स्कीम लॉन्च कर देता है, कोई फटाफट स्कीम लॉन्च करता है, कोई कुछ लॉन्च करता है, कोई कुछ लॉन्च करता है, कोई जाति का जहर घोलता है, ठीक है, आपस में दलित बनाम सवर्ण करता है और करके अपना वो नेता बन जा रहा है। जब तक इनका इलाज नहीं होगा, इनका इलाज क्या है? जस्टिस विद इन ईयर। आप एक महीने के अंदर, एक, एक घंटे के अंदर एफआईआर करिए, एक महीने के अंदर जांच कंप्लीट करिए, साल भर के अंदर सजा करिए।
हम्म
और वो तभी हो सकता है जब यूनिफॉर्म पुलिस कोड हो, यूनिफॉर्म जुडिशियल कोड हो, यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव कोड हो, और आपके पास जुडिशियल चार्टर हो, जजेस के लिए मैंडेटरी हो, जजेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, आपको साल भर के अंदर फैसला करना ही करना है।
सर,
मैंने एक ट्राई, ट्राई मारा था, मैंने एक पीआईएल फाइल किया, दो, पूरे देश भर में एमएलए एमपी कोर्ट बनी। जानते हैं उसका नतीजा क्या हुआ? 400 से ज्यादा सांसदों विधायकों को सजा हो चुकी है। नहीं तो पहले उनका केस चलता ही नहीं था।
हम्म सही बात है।
हम्म
मेरी पीआईएल के बाद ये आजम खां को सजा हुई, उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को सजा हुई, अशरफ अहमद, अतीक अहमद, दुनिया भर के अफजाल अंसारी, मुख्तार अंसारी। सुप्रीम कोर्ट ने केवल इतना कहा था कि भाई साल भर के अंदर एमएलए एमपी के डिसाइड करो। मैं कह रहा हूं साल भर के अंदर सबका केस डिसाइड करो,
प्रॉब्लम ये है सर सर असली प्रॉब्लम ये है, ये सारे काम जो है आप तो कोर्ट में कर ले रहे हो, ये जब सरकार कानून बना बनाने पर आती है तो ये सारी चीज़ें एकदम से कम्युनल डिक्लेयर हो जाती हैं कि ये एजेंडे सिर्फ मुस्लिम, ये मुसलमानों को टारगेट करने के लिए हैं, एंटी मुस्लिम सरकार है। और आप ऐसे पेंट करोगे फिर पार्लियामेंट में हम जानते हैं क्या हुआ है।
नहीं नहीं, आप ये कानून मत बनाइए तब भी आप एंटी मुस्लिम सरकार है।
हम्म
तब भी अंतिम। हाँ,
कोई आपको सेकुलर मानता है क्या?
तो कर ही लो। हम्म
जो सरकार इस समय है उसको कोई सेकुलर मानता है क्या? तो फिर डर किस बात का है भाई? आप फिर मैं वही बात कह रहा हूं कि आप बीमारी को पहचानिए, उसका इलाज कीजिए।
इलाज
इलाज कीजिए।
कौन आपको क्या कहता है, क्या सोचता है, वो, उसकी चिंता मत कीजिए, क्योंकि उस, वो बदलने वाला नहीं है।
इमेज की चिंता मत करिए,
उसने पहले से तय कर रखा है कि आपको हमको इसी रूप में पहचान आपकी करानी है।
मैंने एक बार प्रोग्राम में आपसे इसी बात पर ये कहा था कि सरकार को लेकिन फिर जब कोई सड़क पर अपनी ताकत दिखाने के लिए उतरेगा, सी एन आर सी में यही हुआ ना, तो फिर आप क्या करोगे?
क्या करोगे? उत्तर
कानून।
वो सिर्फ उस
प्रदेश में क्या हुआ?
हाँ,
उत्तर प्रदेश में क्या हुआ? सीए पर क्यों नहीं आंदोलन हो पाया? वहां गोली तो नहीं चलाई पुलिस ने, कोई तोप नहीं चलाई, टैंक नहीं उतारे, वही नॉर्मल पुलिसिंग से ही कंट्रोल हुआ कि नहीं? तो वही है कानून का डर। एक बार पहले भी मैंने शायद कहा था, सीए के आंदोलन में ही लखनऊ में एक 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 मुस्लिम कॉलेज में बहुत बड़ी संख्या में लोग इकट्ठा हुए। एसडीएम ने जाके कहा कि सरकार की ओर से संदेश लेके आया हूं कि आपको जो करना हो कीजिए, कुछ नहीं करेंगे, पुलिस भी नहीं करेगी कुछ, लेकिन उसके बाद जो होगा, जो आप करेंगे, उसके लिए आपको कई जन्मों तक पछता, कई पीढ़ियों तक पछताना पड़ेगा। खाली हो गया मैदान। देखिए, एक उदाहरण आपको और देता हूं। सबसे कमजोर सरकार केंद्र में अगर कोई बनी माना जाता है, चंद्रशेखर जी की सरकार थी, सबसे कम सांसद थे। पंजाब में मिलिटेंसी पीक पर थी। किसी डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर बरसों से तिरंगा नहीं लहराया जाता था, जला देते थे, फाड़ देते थे, खालिस्तानी तिरंगा झंडा लहरा देते थे।
जी।
डीजीपी को बुलाया, गवर्नर को बुलाया, होम सेक्रेटरी को बुलाया और कहा कि हर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पे 26 जनवरी को झंडा फहराया जाएगा और आपको 5,000, 50,000, 5 लाख लोग मारने पड़े, मार दीजिए, टैंक चाहिए मिलेगा, लेकिन झंडा जरूर फहराया जाएगा।
ये ऑर्डर हो गया, फहराया गया,
पुलिस को लाठी भी नहीं चलानी पड़ी।
दस सेकंड लूंगा आपको मैं।
हो गया,
हमारे पास बड़े, बस
केवल दस दस
समय सर खत्म हो गया। हाँ
दस सेकंड, हमारे पास पांच बड़े तगड़े कानून है।
सेकंड।
हमारे पास एनएसए है, यूएपीए है, देशद्रोह की धारा है, वेजिंग वॉर की धारा है, गैंगस्टर एक्ट है। दुर्भाग्यवश इन पांच धाराओं को अपराधियों के खिलाफ लगाने में हम संकोच करते हैं, और इसलिए संकोच करते हैं कि कई बार उसमें न्यायपालिका उल्टा कमेंट कर देती है।
मैं बार बार कहता हूं, माननीय जज इसलिए सुरक्षित है क्योंकि भारत में हिंदू बहुसंख्यक है, नहीं तो
दस सेकंड,
सर
केवल दस सेकंड।
पाकिस्तान बांग्लादेश के हिंदुओं की क्या हालत है ये खुद देख लें।
ठीक है,
समाधान केवल दो ही है सौरभ जी, एक तो शिक्षा व्यवस्था ठीक करना, एक यूनिफॉर्म। दूसरा ये कि बिल्कुल कि जब तक इस कानून का खौफ ऐसे लोगों के मन में नहीं होगा, उनके जहन में नहीं होगा कि उनकी पीढ़ियां खराब,
दुबई में शांति है, देखिए ना,
ठीक है सर, चलें,
उनकी पीढ़ियां खराब हो जाएंगी, उनकी पीढ़ियां खराब हो जाएंगी।
दुबई में, दुबई में शांति है, सिंगापुर में शांति है, जापान में शांति है, कोरिया में शांति है, अमेरिका में शांति है,
जब ये, ये मन में उनके डर बैठ जाएगा ना, ये
ठीक।
यही गड़बड़ है।
समस्याएं अपने आप ठीक हो जाएंगी। केवल यही दो चीजें।
आप ये बात कम से कम दस हजार बार तो कह चुके होगे TV पे। अब देखते हैं कि इस बार दस हजार एक भी बार के बाद क्या असर होता है।